आज का हमारा प्रश्न है कि गर्भ निरोधन की विभिन्न विधियां बताइए। तो गर्भ निरोधन की विभिन्न विधियां निम्न प्रकार से है। पहली है यांत्रिक, या इस विधि को अवरोध विधि भी कहा जाता है। नंबर दो है शल्यक्रिया विधि। नंबर तीन है हार्मोन संतुलन द्वारा, और नंबर चार आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं प्राकृतिक विधि। तो देखिए, देखते हैं हम यांत्रिक विधि में क्या होता है। जो नर होते हैं उनमें शुक्राणुओं का निर्माण होता है और मादाओं में अंडाणु का निर्माण होता है। तो इस विधि में शुक्राणु तथा अंडाणु को मिलने से रोका जाता है, जिससे गर्भधारण ना हो। तो इस विधि में शुक्राणु को, शुक्राणु तथा अंडाणु को मिलने से रोका जाता है। नंबर दो है शल्य क्रिया विधि। तो इस विधि में नर की शुक्रवाही, शुक्रवाहिका, नर में शुक्रवाहिका रहेगी और मादा में अंडवाही वाहिनी को अवरोध किया जाता है। इनमें दोनों में रुकावट डाली जाती है। शल्य क्रिया विधि में नर की शुक्रवाहिका तथा मादा की अंडवाहिनी को अवरोध किया जाता है। और नंबर तीन है कि हार्मोन संतुलन द्वारा। तो इस विधि में गोलियों का सेवन किया जाता है और यहाँ गोलियां महिलाओं के द्वारा ली जाती है, जिससे गर्भधारण ना हो। और देखिए, चौथी विधि आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कि प्राकृतिक विधि। तो इस विधि में क्या होता है, जो विवाहित जोड़े होते हैं तो महिलाओं में ऋतुस्राव चक्र होता है। तो ऋतुस्राव चक्र के बाद 10 से 17 दिनों तक संभोग से बचते हैं, क्योंकि इस समय ही महिलाओं में गर्भधारण करने की क्षमता होती है। इन गर्भधारण की संभावना इनमें बनी रहती है। तो विधि कहते हैं। देखिए, पहली विधि थी कि यांत्रिक या अवरोध विधि। तो इस विधि में क्या होता है, शुक्राणु तथा अंडाणु को मिलने से रोका जाता है। और नंबर दो थी शल्य क्रिया विधि। इस विधि में नर की शुक्रवाहिका तथा मादा की अंडवाहिनी को अवरोध किया जाता है। इन दोनों में रुकावट डाली जाती है, जिससे गर्भधारण ना हो। नंबर तीन है हार्मोन संतुलन द्वारा। तो ये विधि महिलाओं में होती है। इसमें क्या होता है, इसके लिए गोलियों का सेवन किया जाता है और ये महिलाओं के द्वारा किया जाता है। और नंबर चार थी प्राकृतिक विधि। इस विधि में आप लिखिएगा, मैं आपको बोल दूं प्राकृतिक विधि की हेडिंग डालिएगा और लिखिएगा कि इस विधि में विवाहित जोड़े मासिक ऋतुस्राव के बाद 10 से 17 दिन तक संभोग से बचे, क्योंकि इस समय ही गर्भधारण की संभावना बनी रहती है। तो ये थी हमारी गर्भ निरोधन की विभिन्न विधियां। तो यहाँ से आप बड़े से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहली यांत्रिक, नंबर दो है शल्यक्रिया विधि, नंबर तीन हार्मोन संतुलन विधि, नंबर चार है प्राकृतिक विधि। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी नोटबुक में इस प्रश्न को अच्छे से नोट करिए।